दोस्तों, Umpire के गलत फैसले का शिकार हुए रिंकू सिंह तो उन्होंने अपने गुस्से की आग में Umpire को भी नहीं बख्शा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि केशव महाराज की गेंद पर रिंकू सिंह स्टंपिंग होकर पवेलियन लौटने पर मजबूर हो गए, लेकिन जब बड़ी स्क्रीन पर देखा गया तो रिंकू नॉट आउट थे, उनका पैर समय पर लाइन पर आ गया था, लेकिन Umpire ने ऑस्ट्रेलिया का साथ दिया और रिंकू सिंह को आउट दे दिया।
रिंग एम
लेकिन थर्ड Umpire ने भी ग्राउंड Umpire के फैसले का साथ देते हुए रिंकू सिंह को पवेलियन जाने के लिए कह दिया, जबकि रिंकू सिंह साफ तौर पर नॉट आउट थे। लेकिन फिर क्या, अपने साथ हुई ये बेईमानी देखकर तो रिंकू सिंह का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच चुका था।
उन्हें तो अपनी आंखों पर भरोसा ही नहीं हो पा रहा था। वैसे दोस्तों, रिंकू सिंह आउट थे या नॉट आउट, हमें कमेंट में बताना ना भूलें।